नमस्ते मित्रों, Dr.kirti की hindi ki duniya में आपका स्वागत है। आज मैं कक्षा 9वीं लोकभारती विषय हिंदी इसकी दूसरी इकाई से पहली कविता कह कविराय लेकर आई हूँ, जिसे गिरधर जी ने लिखा है। इन्हें कविराय भी कहा जाता है ना, गिर कविराय गिरधर जी या गिरधर कविराय, ठीक है। यह जो आ, हम कविता देखते हैं यह किस रूप में लिखी हुई है, तो इसे कुंडली कहा जाता है। अब कुंडली की एक विशेषता होती है। क्या विशेषता होती है कुंडलियों की, कि ये जिस शब्द से शुरू होती है उसी शब्द पर ये खत्म होती है। जैसे यहाँ गुण लिखा है तो यहाँ अंत गुण के, तो यहाँ गुण के, ठीक है। देखा देखा, यहाँ झूठा झूठा। इसी तरीके से हम पीछे देखेंगे बिना, यानी बिना से अगर ये बिना विचारे से शुरू हुई है तो बिना विचारे पे ही ये खत्म होती है। बीती ताही तो यहाँ पर बीती पे ही खत्म है। पानी तो पानी, ठीक है। इस तरीके से जिस शब्द से इसकी शुरुआत होती है उसी से यह खत्म भी होती है, ठीक है। आइए इसके हम लोग शब्दार्थ देख लेते हैं। सबसे पहले इसकी जो पहली लाइन है वो देखते हैं कि गुण के गाहक सहस नर बिन गुण लहे न कोय, जैसे कागा कोकिला शब्द सुने सब कोय। शब्द सुने सब कोय कोकिला सबे सुहावन, दो के रंग एक काग सब भय अपावन। कह गिरधर कविराय सुनो हो ठाकुर मन के, बिन गुण लहे न कोय सहस नर गाहक गुण के। यहाँ पे शब्दार्थ देखिए, गुण यानी गुण, गाहक यानी ग्राहक, लहे यानी पाए, सहस यानी हजारों, कोई यानी कोई, कोई यानी कोई, कागा यानी कौवा, कोकिला यानी कोयल, सुहावन यानी भाती है, दो यानी दोनों, अपावन यानी अपवित्र, सुनो यानी सुनिए। अब यहाँ पे अर्थ हम देखते हैं कि कवि कहते हैं कि जो लोग, कवि कहते हैं कि कोई भी लोग हो, लोग गुणवान व्यक्ति को ही पसंद करते हैं, गुण रहित व्यक्ति किसी को अच्छा नहीं लगता है। जिस प्रकार कौवा और कोयल दोनों की वाणी सभी ने सुनी है और दोनों का रंग भी एक जैसा ही होता है, परंतु फिर भी मीठी बोली और आवाज़ के कारण कोयल सभी को पसंद आती है और कौवे की कर्कश आवाज़ के कारण सब उसे अपवित्र कहते हैं। कवि कहता है सुनो अपने मन की बात, क्योंकि दुनिया में एक ही नहीं हजारों लोग हैं जो सिर्फ गुणवान व्यक्ति को ही पसंद करते हैं, है ना। अगली लाइनें हम देखते हैं, देखा सब संसार में मतलब का व्यवहार, जब लगी पैसा गांठ में तब लगी ताको यार, तब लगी ताको यार यार संग ही संग डोले, पैसा रहा न पास यार मुख से नहीं बोले। कह गिरिधर कविराय जगत का ये ही लेखा, करत बेगर्जी प्रीति मित्र कोई बिरला देखा। अब इसके अर्थ देखते हैं मित्रों हम।
इसके अर्थ इस प्रकार से हैं। पहले हम शब्दार्थ को देख लेते हैं इनके। तो शब्दार्थ ये है मतलब यानी स्वार्थ, लगी यानी तक, गांठ यानी जेब, ताको यानी उसका, यार यानी मित्र, डोले यानी घूमना, लेखा यानी व्यवहार, बेगर्ज यानी स्वार्थ रहित, बिरला यानी निराला या अनोखा। अर्थ को हम देखते हैं, कवि कहते हैं कि पूरा संसार मैंने देख लिया है, लोगों का व्यवहार सभी जगह स्वार्थ से भरा हुआ है, सब अपने अपने मतलब के लिए ही आ, किसी से बात करते हैं, सिर्फ मतलब का ही व्यवहार रह गया है। जब तक किसी के पास पैसा है तब तक उसके कई दोस्त होते हैं, है ना, क्योंकि उसके पास पैसा है, मतलब है उससे, तो अब उसके बहुत से मित्र होते हैं। पर पैसा खत्म होने पर कोई दोस्त बात भी नहीं करता। जब उस व्यक्ति का पैसा खत्म हो जाए तो उसका कोई दोस्त नहीं रहता, उससे कोई बात करना भी पसंद नहीं करता। यही जगत का व्यवहार है, पैसा तो पैसा है तो यार है, है ना, यार यानी दोस्त। बिना मतलब के मित्रता करने वाला मित्र कोई बिरला ही होता है या कम ही होता है। मित्रों, अगर हमारे जीवन में हमारे पास एक ऐसा मित्र हो जो हमसे बिना मतलब के मित्रता रखता हो, बिना स्वार्थ के हमारे साथ रहता हो, तो ऐसे मित्र की हमें कद्र करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा मित्र हमारे पास है तो हम दुनिया के सबसे धनवान व्यक्ति होते हैं। ठीक है, अगली लाइन हम देखते हैं। झूठा मीठे वचन कही ऋण उधार ले जाए, ले तो परम सुख उपजे लेके दियो न जाए, लेके दियो न जाए, ऊंच अरु नीच बतावे, ऋण उधार की रीति मांगते मारन धावे। कहे गिरिधर कविराय जानी रहे मन में रूठा, बहुत दिना हो जाए कहे तेरो कागज झूठा। यहाँ पर हम शब्दार्थ देखते हैं मित्रों। कही यानी कहकर, ऋण यानी कर्ज, परम यानी बहुत, उपजे यानी पैदा होना, अरु यानी और, रीति यानी नियम, मार यानी मारन यानी मारने, धावे यानी भागे, जानी यानी जानकर, रूठा यानी नाराज, है ना। आगे हम अब इनके अर्थ को देखते हैं मित्रों। अब इनके अर्थ इस प्रकार से कभी कहते हैं, कर्ज लेने वाला मीठा मीठा बोलकर कर्ज ले जाता है और उस पैसे से जो भी उसे करना होता है, जो भी सुख प्राप्त करना होता है वह करता है। पर लेने के बाद जब कर्ज को चुकाने की बारी आती है, पैसा वापस देने की बारी आती है, तो वह आनाकानी करने लगता है, कई बातें बनाता है, बहाने करता है। उधारी की तो रीति यही है, यही कवि कहते हैं कि उधारी की तो यही रीति है कि जब आप पैसा देने के बाद पैसा मांगने जाओ तो कर्ज लेने वाला जिसे पैसा दिया है वो क्या करता है, देने वाले को मारने दौड़ता है। कवि कहते हैं उधार लेने वाले मित्र देने का वक्त आने पर जानबूझकर रूठे रूठे रहने यानी नाराज रहने का नाटक करते हैं। अगर हमारे सामने से गुजर जाए तो इस तरीके से गुजरते हैं जैसे वो हमें पहचानते ही नहीं है, एक तरफ मुंह करके, ताकि जिससे पैसा लिया उसको ऐसा लगे कि वो आ, कुछ गलत तो नहीं हो गया, उसने कुछ गलत तो नहीं किया, उसका मित्र उससे नाराज है क्या, इस तरह से ऐसे नाटक करते हैं। और जब बहुत दिन हो जाते हैं और बहुत दिन बीत जाने पर उनसे पैसा वापस मांगा जाए तो उधार देने वाले को कहते हैं कि तेरे तो कागज ही झूठे हैं, है ना। जिस कागज पत्री पर लिख कर उसने पैसा उधार लिया था वो कहते हैं ये जो तेरे कागज पत्री है ये सब झूठे हैं, है ना। अगली लाइनें हम देखते हैं मित्रों।
अगली लाइन इस तरह से, बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, काम बिगारे आपनो जग में होत हसाए। जग में होत हसाए, जग चित्त में चैन न आवे, खान पान सम्मान राग रंग मन ही न भावे। कह गिरधर कविराय दुख कछु करत न टारे, खटकत है जिय माही कियो जो बिना विचारे। शब्दार्थ देखिए, करे यानी करना, सो यानी वह, पाछे यानी बाद में, पछताए यानी पछताते हैं, बिगाड़े यानी बिगाड़ता है, अपनो यानी अपना, हंसाए यानी हँसी, होत यानी होती है, चित्त यानी मन, चैन यानी शांति, सम्मान यानी सम्मान, राग रंग यानी नाच गाना, टाले टारे यानी टलना, कछु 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 यानी कुछ, खटकत है यानी पीड़ा देता है, जिय यानी हृदय, माही यानी मैं, कियो यानी किया। अब यहाँ पर हम अर्थ देख लेते हैं मित्रों। अर्थ इनका इस प्रकार से है। कवि कहते हैं कि हर काम सोच विचार कर करना चाहिए, सोच बिना सोचे समझे कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति बिना सोचे कोई कार्य करता भी है वह स्वयं ही अपने कार्य को क्या करता है, बिगाड़ लेता है और बाद में उसे पछताना पड़ता है। जब उसकी हँसी उड़ाता है जिससे उसके मन को जरा भी चैन नहीं मिलता है। एक तो बिना विचारे काम करने से उसका काम बिगड़ गया, ऊपर से अगर लोग हँसी उड़ाते हैं तो उसका मन का चैन जो है वो खो जाता है। खान पान नाच गाना कुछ भी उसे नहीं भाता है, फिर उसको कोई भी अच्छी चीज़ अच्छी नहीं लगती, जिससे मन बहल जाए वो भी चीज़ें उसको पसंद नहीं आती। कभी कहते हैं कुछ भी कर लो उसका दुख दूर नहीं होता। अब आप उसके लिए कुछ भी करें उसका दुख जो है वो दूर नहीं होता है, है ना। उसे सदा मन में हृदय में खटकता रहता है कि उसने बिना विचार किए और बिना सोचे यह कार्य किया, इसके लिए वह हमेशा पछताता रहता है, है ना। वो जो जो बिना सोचे समझे कार्य करता है उसके लिए वो बाद में पछताता रहता है। बीती आगे की लाइनें हम देखते हैं कि बीती ताही बिसारी दे आगे की सुधि लई, जो बनी आवे सहज में ताही में चित्त दे। अब कवि कहते हैं कि जो आपने बिना विचारे जो काम कर लिया है अब बिगड़ गया है, तो अब उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, वो यहाँ पे हमें बताया गया है कि बीती ताही बिसारी दे आगे की सुध ले, जो बनी आवे सहज में ताही में चित दे, ताही में चित दे बात जोई बनी आवे, दुर्जन हसे न कोई चित्त में खता न पावे। कह गिरिधर कविराय यह करू मन पर तिथि, आगे की सुधि ले समझो बीती सो बीती। अब आगे की हम लोग इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। सबसे पहले तो इसके शब्दार्थ इस तरीके से है मित्रों। बीती यानी बीत गई, वह यानी ताही, सॉरी बीती यानी बीत गई, जो यानी जो बात बीत गई वह, ताही यानी उसे, बिसारी दे यानी भूल जाओ, सुधी यानी सोच ले यानी लो, बनी यानी बन जाए, आवे यानी आता है, सहज में यानी सरलता से, ताही यानी उसमें, चित्त यानी मन, दे यानी दो, जो यानी जो ही, दुर्जन यानी दुष्ट, खता यानी परेशानी, यह यानी यही, करु यानी करे, परतीति यानी विश्वास, समझू यानी समझ लो, बीती सो यानी बीत जो गई है वो। कवि कहते हैं कि बीती हुई बातों को भुला देने में और आगे की सुध लेने में ही समझदारी है, यानी जो बीत गया वो भूल जाओ और अब आगे के बारे में सोचो।
जो काम सहजता से हो जाए उसमें मन को लगाना चाहिए, इससे काम बनने लगते हैं। यानी अब जब आप पछता लिए हो तो अब उसके बाद में अच्छे से सोचो और जिस काम में सच में तुम्हारा मन लगता हो वह काम करो, जिससे कि काम बनने लगते हैं अच्छे, है ना। और दुष्टों को हम पर हंसने का अवसर भी नहीं मिलता। फिर जो लोग हमारे ऊपर हंसते हैं उनका मुंह बंद हो जाता है। इससे तुम्हारा मन परेशानी से मुक्त होगा। जब लोग तुम्हारी हंसी उड़ाना छोड़ देंगे और तुम्हारे काम बनने लगेंगे तो तुम्हारा जो मन है वो परेशानी से मुक्त हो जाता है। कवि कहते हैं तुम्हें सिर्फ वही कार्य करना चाहिए जिस पर तुम मन से विश्वास करते हो, यानी जिस हमारा स्वयं का मन जानता है कि हम किस कार्य को अच्छे से कर सकते हैं। जो नहीं कर सकते वो हमें कहीं ना कहीं महसूस होता है कि इस कार्य को हम नहीं कर सकते। तो जिस काम पे तुम्हारा मन विश्वास करता हो वही करो और बीती हुई बातें भूलकर आगे के बारे में सोचना चाहिए, है ना। बीती जो बातें उसको भूल जाना चाहिए और आगे के बारे में सोचना शुरू करना चाहिए। अब अंतिम लाइनें इसकी बची हुई है मित्रों, ये अंतिम लाइनें हैं। इनके पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। मैं मैं आपसे ये निवेदन करना निवेदन करना चाहती हूँ मित्रों कि आज इस संकट की घड़ी में जब कोरोना वायरस ने अपना कोहराम मचा के रखा हुआ है, आज के हालात में हम घर में ही रहें और अच्छे से रहें। किसी भी चीज़ को हाथ लगाने के बाद हमारे हाथों को साबुन से अच्छे से धोएं और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी जो हमारे लिए कर रहे हैं, यानी जो उन्होंने देश में लॉकडाउन चला रखा है, उसमें उनका साथ दे, घर से बाहर कहीं भी न जाए और मित्रों घर में रहकर और पढ़ाई करें, जिसके लिए मैं आपको ये मटेरियल पढ़ने के लिए दे ही रही हूँ। ये आप घर में बैठकर भी पढ़ सकते हैं। अंतिम लाइन है मित्रों इसकी है, पानी बाड़ो नाव में, घर में बाड़ो दाम, दोनों हाथ उलीचिए यही सयानो काम। यही सयानो काम राम को सुमिरन कीजिए, पर स्वास्थ्य के काज शीस आगे कर दीजिए। कह गिरधर कविराय, बड़े इनकी याही बानी, चलिए चाल सुचाल रखिए अपनों पानी। और मित्रों, अगर आपको मेरा ये यूट्यूब चैनल पसंद आता हो, मेरे दिए हुए वीडियोस आपको अच्छे लगते हो, तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट ज़रूर दीजिए। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो वह भी आप कमेंट में लिखकर मुझे बता सकते हैं, ताकि आपकी उस परेशानी को मैं दूर कर सकूं, आपको और अच्छे से इसको समझा सकूं, है ना विद्यार्थियों। तो शब्दार्थ देखिए, बाड़ो यानी बढ़ना, दाम यानी कीमत, उलीचना यानी निकालना, सयानो यानी सयाने, सुमिरन यानी ध्यान करें, पर स्वास्थ्य यानी दूसरों का स्वास्थ्य, परोपकार यानी पर स्वास्थ्य यानी दूसरों का स्वास्थ्य या दूसरों के लिए किए गए कार्य, परोपकार के कार्य, काज यानी काम, शीश यानी सिर, याही यानी यही, बड़े यानी बड़ों की, बानी यानी कथन, चाल यानी व्यवहार, पानी यानी इज्जत। यहाँ पानी का अर्थ इज्जत या मान सम्मान से है ना।
वो आपने लाइनें सुनी होगी कि पानी गए न उबरे, मोती मानुस चुन। वहाँ भी पानी का अर्थ क्या है? इज़्ज़त या मान सम्मान से ना। अर्थ यहाँ पर कवि कहते हैं, यदि नाव में पानी बढ़ जाए, यानी पानी भर जाए तो दोनों हाथों से उसे बाहर फेंकना चाहिए। ठीक है? अगर नाव से कहीं जा रहे हो और नाव में छेद हो जाए, पानी आने लगे तो जान बचाने के लिए क्या करेंगे? नाव में से दोनों हाथों से उलीच कर पानी को बाहर फेंक देंगे। और यदि घर में धन अधिक हो जाए तो उसे ज़रूरतमंदों में और समाज सेवा में बांट देना चाहिए, परोपकार में लगा देना चाहिए। यही समझदारी है। परोपकार के लिए अपना सब कुछ निछावर कर देना चाहिए। ये यहाँ पर हमको कवि कहना चाहते हैं कि परोपकार का अगर समय आए तो उस समय सब कुछ निछावर कर देना चाहिए। कवि कहते हैं, यही बड़े भी कहते हैं, जो हमसे बड़े हैं वो भी यही कहते हैं कि हमारे अच्छे आचरण होना चाहिए। यानी हमें हमारे आचरण अच्छे रखना चाहिए, उसी से हमारी इज़्ज़त बनी रहती है। जितने परोपकार के कार्य करेंगे, अच्छे कार्य करेंगे, उससे हमारी इज़्ज़त जो है दिन दोनी रात चौगुनी बढ़ती रहती है। विद्यार्थी मित्रों, अब मुझे पूरा विश्वास है कि कह कविराय गिरिधर जी द्वारा लिखी हुई यह कुंडलियाँ आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर इसमें कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मैं जानती हूँ कि इसके सारे जो शब्द हैं ये सब अवधी भाषा के हैं और इनके अर्थ आसानी से नहीं आते हैं, इसीलिए मैंने आपको एक एक शब्द का अर्थ यहाँ पर लिख कर दिया हुआ है, तो आप उसे अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए। और इसके बाद भी अगर कोई परेशानी आती हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। विद्यार्थी मित्रों, धन्यवाद, नमस्ते।